दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त, हमारे जीवन में खुशी के दिन आने का वक्त काफी करीब है। बहुत जल्दी हमारे पास पद, पैसा, प्रतिष्ठा सब कुछ होगा। अब आप बोलेंगे हम यह कैसे मान लें कि अपनी सक्सेस के बिल्कुल पास हैं हम? अभी तो किसी चीज के होने का फाइनली कोई डेट मिला नहीं है। कभी कुछ कहा जा रहा है तो कभी कुछ कहा जा रहा है और हो कुछ और ही रहा है। होने को बहुत सारा कुछ हो रहा है, मगर जो चाहिए हमें, जिसकी सख्त जरूरत है हमें, वो नहीं हो रहा है। अब जो चाहिए हमें अगर वही ना हो तो बाकी कुछ भी होने का क्या फायदा। कुछ इसी तरह की बातें कर रहे हैं founding members. दोस्त, जो चीज आज से करीब तीन साल पहले कहा गया था कि सब कुछ होने जा रहा है, मतलब कंपनी लॉन्च होने जा रही है एंड आपको एप्पल्स मिलने जा रहे हैं, तो क्या वह तीन साल बाद भी नहीं होगा? अवश्य होगा, बस धैर्य रखिए, वो सब कुछ होगा जैसा चाहते हैं हम, हमें वो सब कुछ मिलेगा जिसके लिए हम सालों से धैर्य रखे हुए हैं, इंतजार कर रहे हैं। बस हमें अपनी सोच को बड़ा रखना होगा, पॉजिटिव रखना होगा, क्योंकि सोच का अंधेरा रात के अंधेरे से भी अधिक खतरनाक होता है। हम जिंदगी में मिलने वाले चीजों को, सक्सेस को, अचीवमेंट को नहीं देख पाते हैं, समझ नहीं पाते हैं। दोस्त, कोई जीत या कामयाबी हासिल करने के लिए अपने अंदर के डर को खत्म करना पड़ता है, वरना वह डर हमारे साहस को, हिम्मत को, जीतने के जोश और जुनून को खत्म कर देता है। अभी भी कुछ founding members ऐसे हैं जो अपने आईडी को सेल करना चाहते हैं। आखिर क्यों? क्योंकि उन्हें डर है कि यहाँ हम हार ना जाएं, असफल ना हो जाएं। अगर उसे यहाँ अंदर से बिलीव हो जाए कि मैं चंद रुपयों के बदले जो पोजीशन सेल करना चाहता हूं, यह वही पोजीशन है जो हमारा कौन कहे हमारे आने वाले सात पीढ़ियों तक के उद्धार करने वाला है, उनके फ्यूचर तक को सेफ एंड सिक्योर करने वाला है, उन्हें लग्जरी लाइफ जीने का अवसर देने वाला है। इसी से हमें फाइनेंशियल फ्रीडम मिलने हैं, इसी से हमारे सपने सभी पूरे होने हैं। जिंदगी में कभी कमी नहीं होगी पैसों की। इसी पोजीशन से गाड़ी, बंगले, सुख समृद्धि, मान सम्मान, नाम शोहरत, धन दौलत सब कुछ आने हैं। तो क्या वह किसी भी परिस्थिति में, कैसे भी हालातों में, किसी भी कीमत पे उसे सेल करने के बारे में सोचेगा? अब सवाल यह है कि अगर उसने 2020-21 में इसे ज्वाइन किया, उस वक्त तो बिलीव किया इस पे, वरना फाउंडर पोजीशन लिया ही नहीं होता, तो फिर आज ऐसा क्या हो गया है जो उसके विश्वास डगमगा रहे हैं? उसके बिलीव लेवल बढ़ना चाहिए तो वह कम क्यों हो रहा है? मैंने इस बारे में कुछ founding members से जानना चाहा तो सभी के लगभग एक ही तरह के जवाब हैं। यहाँ होना जाना तो कुछ है नहीं, सालों से सिर्फ अपडेट पे अपडेट मिलते हैं सुनने को, कहा कुछ और जाता है, होता कुछ और है। क्या पता कहीं एक्सपेरिमेंट करते करते कुछ दिन बाद कह दिया जाए कि प्रयास बहुत हुआ बट मिशन कामयाब नहीं हो सका, तब तो हम कहीं के नहीं रह जाएंगे, कहीं मुंह दिखाने के काबिल भी नहीं रहेंगे, ना घर के रह जाएंगे ना घाट के। अभी ऐसा कुछ एक्टिविटीज नहीं दिख रहा जिससे यह लगे कि हम यहाँ अर्निंग करेंगे ही।
तो बेहतर तो यही होगा कि अपनी आईडी सेल कर दें, कुछ तो आ जाएगा इससे। दोस्त, मैंने ऐसे लोगों को अपने स्तर से बहुत समझाने का प्रयास किया, यहाँ मिलने वाले अचीवमेंट का याद दिलाया, तब जाके थोड़ा ये पॉजिटिव हुए और किसी भी हाल में अपनी आईडी सेल नहीं करने का निर्णय लिया। आखिर ये सब क्यों हो रहा है? लोग ऐसा क्यों सोच रहे हैं कि लगता है हमें यहाँ कुछ भी नहीं मिल पाएगा? इसका मेन रीजन यही है कि करीब तीन सालों से कंटिन्यू मिस्टर एस कहते आ रहे हैं कि बहुत जल्दी आपकी गरीबी दूर होंगे, बहुत जल्दी जिंदगी इससे बदलेगी आपकी, आपको लोग देश दुनिया स्तर पे जानेंगे पहचानेंगे, यहाँ आपके सारे सपने पूरे होंगे, आपके पास टाइम फ्रीडम होगा, मनी फ्रीडम होगा। यह सुनते तीन साल से भी अधिक हो गए, मगर किसी भी founding members के जीवन में रति भर भी बदलाव नहीं हुए। यहाँ next week and next month कभी खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। मालूम नहीं वह शुभ दिन कब आएगा जब हमारे सक्सेस के शुरुआत होंगे, या सिर्फ सुन सुन के ही संतोष करना पड़ेगा। कुछ तो अब यह भी कहने लगे हैं कि हमने मिस्टर एस पे हंड्रेड परसेंट भरोसा किया, बट हम पर भरोसा नहीं है मिस्टर एस को। तभी तो वे मई महीने में ही घोषणा किए थे कि 97 डॉलर्स वैलेट में रिफंड देने को, और जुलाई भी चला गया, मगर अभी तक एक भी डॉलर नहीं आ सका वैलेट में। बाकी सब टेक्निकल चीजें हैं, टेक्नोलॉजी है, थोड़ा देर हो सकता है आने में, मानते हैं, बट 97 डॉलर्स अभी तक रिफंड नहीं होने में कौन सा टेक्नोलॉजी आ रहा है भाई? उससे भी अगर दे देते वैलेट में तो बहुत अधिक बिलीव लेवल बढ़ता लोगों का, और यह भी लगता कि वर्क प्रोग्रेस में है। लेकिन कहीं उन्हें लगता होगा कि बिना पैकेज परचेजिंग स्टार्ट हुए अगर दे दिए वैलेट में और केवाईसी करा दिए तो बहुत सारे founding members विड्रॉल कर सकते हैं। कम से कम वैसे लोग तो निकालेंगे ही जिनके पास मल्टीपल आईडीज हैं। अगर उनके पास 10 या 5 आईडी हैं तो हो सकता है एक दो का छोड़कर बाकी सब निकाल लें। एक तरफ वे हमारी गरीबी मिटाने, हमारी जिंदगी बदलने, हमें फाइनेंशियल फ्रीडम देने की बातें करते हैं, सुनकर बड़ी खुशी होती है, और कभी-कभी यह सोचकर मन दुखी भी होने लगता है कि हम उनकी नज़रों में 97 डॉलर्स के लिए भी भरोसा करने का औकात नहीं रखते हैं। वे तो जून मंथ के स्टार्टिंग में ही हमारे वैलेट में 97 डॉलर्स रिफंड करने का कमिटमेंट किए थे, फिर वह कौन सा रीजन है जिसके चलते इसे भी रोककर रखा गया है? वे बस यही चाह रहे होंगे कि पैकेज के साथ ही इसे भी डाल दिया जाएगा सभी के वैलेट में, ताकि कोई विड्रॉल करने को भी अगर सोचे तो उसे मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि उसके सामने पैकेज बाई करने के ऑप्शन होंगे। जितने मुंह उतनी तरह की बातें। देर होने की वजह से लोग तमाम तरह की बातें सोच रहे हैं, कर रहे हैं। ऐसी बात भी नहीं है कि कुछ इस तरह की बातें किसी लीडर्स तक नहीं पहुंच रहे हों, पहुंच रहे हैं, लेकिन वे इन सब बातों को किसी मंच के माध्यम से उजागर करना नहीं चाहते हैं। दोस्त, इस तरह की छोटी बातें हमें नहीं सोचनी है, क्योंकि हम सिर्फ आठ दस हजार कमाने यहाँ नहीं आए हैं। हम इससे इसलिए जुड़े हैं ताकि सब कुछ शुरू हो जाने के बाद फिर हमें पैसों के लिए कोई काम नहीं करना पड़े जिंदगी में, फिर किसी अदर कॉन्सेप्ट या कंपनी की तरफ हमें नजर उठाकर ना देखना पड़े। और बिल्कुल यही होने वाला भी है यहाँ। जब तक शुरुआत नहीं हुआ है हमारे सफलता का, तभी तक हम कुछ भी सोच रहे हैं या कह रहे हैं। एक बार सक्सेस की शुरुआत हो जाने के बाद यकीन मानिए फिर हम जिंदगी में कभी पीछे मुड़ के नहीं देखने वाले। हम जो चाहेंगे वो करेंगे, जैसा चाहेंगे वैसा करेंगे, क्योंकि हमारे पास नाम, पैसा, प्रतिष्ठा सब कुछ होगा। दोस्त, जो इंसान धीरज रख सकता है जिंदगी में, वह अपनी इच्छा के अनुसार दुनिया में जो चाहे सब कुछ पा सकता है। जहां विश्वास और भरोसा उच्चतम स्तर पे होते हैं, जहां आस्था और श्रद्धा होते हैं, वहां किस्मत को भी झुकना पड़ता है। मिस्टर ऐस के अलावा ऊपर वाले भी देख रहे होंगे हमारे धैर्य को, हमारे विश्वास को और हमारे सहन शक्ति को। हमारे सब्र का फल मिलना ही मिलना है, वह चाहे आज मिले या दस दिन बाद मिले, बीस दिन बाद मिले, महीने दिन बाद मिले, मिलेगा जरूर। मिस्टर ऐस को भी पता है एक एक founding members के तरफ के बारे में, उनके सपनों के बारे में, जरूरत के बारे में, वे Onpassive को किस भरोसे और विश्वास को लेकर ज्वाइन हुए हैं, उन्हें सब कुछ मालूम है। तभी तो वे हमेशा मोटिवेट करते हैं हमें कि रेडी हो जाइए, अब वो सब कुछ आने वाला है आपके लाइफ में जो चाहते हैं आप। दोस्त, अभी रिसेंट में कुछ मैसेज के बारे में बात करें, चाहे वह मैसेज international leaders माटी डिगामो के थ्रू हो या फिर chief marketing officer Mohammad Nazzal के जरिए हो, या जैसे कुछ और लीडर्स भी कह रहे हैं, उससे तो यही जाहिर होता है कि अगस्त महीने में बहुत कुछ होना है। मुझे मालूम है आप अभी क्या बोलना चाह रहे हैं। आप ये कहना चाह रहे होंगे कि ऐसा तो हमें हर महीने लगता है कि इसमें सब कुछ हो जाएगा, क्योंकि उसी तरह के कुछ अपडेट्स या अनाउंसमेंट ही होते हैं जिससे कोई भी यही अंदाजा लगाएगा कि बस अब चंद दिनों में सब कुछ होने ही वाला है। लेकिन होता क्या है यह सभी को पता है। दो तीन सालों से तो ऐसे ही सुनते आ रहे हैं, कहा जाता है सब कुछ होने के लिए, मगर होता कुछ भी नहीं है। मैं जानता हूं मेन रीजन यही है किसी भी founding members के निराश या मायूस होने का या परेशान होने का। दोस्त, वक्त बदलते देर नहीं लगता। अपनी सक्सेस के इतने करीब आके घबराना बिल्कुल भी नहीं है। हमें कोई ना कोई बहुत बड़ा गुड न्यूज जरूर मिलना है, तभी हर किसी के द्वारा ऐसा बार-बार कहा जा रहा है कि किसी भी चीज को लेकर हाइप क्रिएट ना करें। हो सकता है हमें एक आध महीने के अंदर वो सब कुछ मिले जिसका इंतजार है हमें, और अब मिलना भी चाहिए। इसमें हाइप क्रिएट करने जैसा कुछ भी नहीं है। O connect पूर्व के अपडेट के अनुसार 2022 के अक्टूबर नवंबर में ही लॉन्च होने वाला था, बट ऐसा नहीं हो सका। टेक्नोलॉजी है, कुछ समय लगना स्वाभाविक है, बट उस पूर्व के अपडेट को आठ नौ महीने हो गए। इस बीच बहुत सारे काम भी हुए। आज हम O connect को बिल्कुल फ्री में यूज कर पा रहे हैं, उसके फीचर्स क्वालिटी को देख पा रहे हैं, क्योंकि अभी तक यह बिल्कुल फ्री ट्रायल में ही चल रहा है। लेकिन अब यह पेड वर्जन में लॉन्च होने के कगार पे आ चुका है। कभी भी घोषणा हो सकते हैं इसके लॉन्चिंग का। जो प्रोडक्ट आज से आठ नौ महीने पहले ही लॉन्च होने वाला था, अगर नहीं हो सका तो आठ नौ महीने बाद तो हम उसके कमर्शियल होने का उम्मीद कर ही सकते हैं। जून जुलाई में कह के भी कुछ नहीं हो सका है, इसलिए अगस्त से तो बिना किसी के कुछ कहे या कोई अपडेट्स दिए बहुत अधिक उम्मीदें हैं सभी को। और अब अगर कुछ होने का कोई उम्मीद ना करे तो फिर कब करेगा भाई? जो चीज 2020 से 21 में ही फाइनल होने वाला था, वह दो तीन साल बाद 2023 में भी ना हो सके तो ये कैसे संभव है? मैं CEO मिस्टर एस से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि Onpassive के सबसे अधिक founding members इंडिया से ही हैं, लगभग 40% से भी ज्यादा।
अगस्त के महीने में ही यहाँ हर साल जश्न मनाया जाता है आज़ादी का, और उन वीर सपूतों को दिल से याद किया जाता है जिन्होंने अपने त्याग, बलिदान और अपनी जान तक देकर आज़ाद कराया इंडिया को। इसी आज़ादी के साथ अगर हमारे आर्थिक आज़ादी का भी शुभारंभ हो जाता है तो आपके भी गुणगान और जय जयकार होने लगेंगे, क्योंकि हमें आर्थिक आज़ादी दिलाने के मेन नायक आप ही होंगे। यह सभी को भरोसा है कि Onpassive से हमें आर्थिक आज़ादी मिलेंगे, हमारे सारे सपने पूरे होंगे। मगर समय पे किसी चीज के होने का महत्व ही कुछ और होता है। आप अगस्त में ऐसा कुछ जरूर करें जिससे founding members अपनी कामयाबी का जश्न मना सकें। आपकी उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।